गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। तो बच्चों, हम बात करने जा रहे हैं National Voter Awareness Contest जो हो रहा है, इसके पहले मैंने वीडियो बनाया था। तो हम सीधे उनकी वेबसाइट पर चलते हैं और जो विभिन्न जो प्रतियोगिताएं हो रही हैं उनमें प्रतिभाग कैसे करना है उसको हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो पीडीएफ है, ये पीडीएफ मैं आपको अभी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी, और जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी मैं शेयर कर दूंगा। तो ये सेम आपको मिल जाएगी पीडीएफ। इसमें आपको ये जो लिखा है, ये लिंक है, इस पर आपको सीधे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो पूछेगा do you want to open the page at E C I S sweep dot N I C dot in, तो उसको ओपन पर क्लिक कर दीजिए। ये क्लिक किया तो डायरेक्ट ये खुल गया। ये देखिए, ये भारत निर्वाचन आयोग यानी electioncommissionofindia का ये आपकी वेबसाइट है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है। तो my vote is my future, इस थीम पर विभिन्न प्रतियोगिताएं चल रही हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। देखिए शुरू से ही मैं आपको दिखा देता हूँ। इस पर आप देखिए, ये, ये देखिए, participate in India's leading voter awareness contest and win exciting prizes, certificate, cash prizes, certificates and merchandise. Next ये देखिए, what is your voter I Q. ये वोटर आई क्यू मतलब वोटर के संबंध में आपको क्या जानकारी है, कितना आई क्यू लेवल है आपका। Participate in our quiz contest, quiz में भाग कर सकते हैं। नेक्स्ट है, can you inspire the nation through a song, क्या गाना सुना करके आप पूरे देश को आप इंस्पायर या प्रेरित कर सकते हैं, वोटर्स को प्रेरित कर सकते हैं, तो सॉन्ग में प्रतिभाग कीजिए। ये देखिए, फिल्म बनाकर can your film awaken the nation, क्या आपकी फिल्म जो मैंने आपसे बताई थी कि एक मिनट का वीडियो बना करके क्या आपको देश को जगा सकते हैं वोटिंग कराने के लिए। और ये दूसरा है mobilise the nation with your creation, यानी पोस्टर बना करके, क्रिएट ए पोस्टर, स्लोगन बना करके, can your slogan unite a nation, क्या आपके द्वारा सिला दिया गया स्लोगन पूरे देश को एकता के सूत्र में बांध सकता है। तो इसमें बच्चों ये मोबाइल पर मैं सारा चीज़ बता रहा हूँ, क्योंकि ये मोबाइल ही आज के समय में पावरफुल डिवाइस है, सभी के पास है। मैंने जैसे हाथ में लिया हुआ है बिल्कुल वैसे आपको पकड़ना है। 25 जनवरी से 2022 से 25 मार्च 2022 तक चलेगा। जनवरी से शुरू हो चुका है, 25 जनवरी से और 15 मार्च तक आपका चलेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं 25 जनवरी से 15 मार्च 2022 तक ही है। हाउ टू पार्टिसिपेट यानी कैसे प्रतिभाग करना है, रीड रूल्स, नियम यहाँ पढ़ सकते हैं, वैसे मैं बता चुका था। अपने शेयर डिटेल्स मैंने आपसे बताया था, प्रतिभाग करने के लिए अपने डिटेल्स को शेयर करना है। ये ईमेल दी गई है, इसको नोट कर लेना है। ये आपका देखिए ये है contest at the rate E C I dot G O V dot in, आपका सब्जेक्ट लाइन लिखना है और कंटेस्ट का नाम लिख करके उनको मेल कर देना है। वोटर अवेयरनेस कंटेस्ट अब नीचे आते जाते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ कि जैसे सबसे पहले हम बात कर रहे हैं क्विज में कैसे प्रतिभाग करना है, तो choose a contest your choice. तो ये देखिए क्विज कंटेस्ट है, ये देखिए लिखा है, तो इसके नीचे लिखा है प्ले क्विज। यदि आपको क्विज खेलना है या क्विज में प्रतिभाग करना है तो इस बटन पर क्लिक करेंगे तो आगे बढ़ते जाएंगे क्विज की तरफ। नीचे और बता देता हूँ, सॉन्ग में प्रतिभाग करना है तो पार्टिसिपेट नाउ इस पर क्लिक करेंगे। यदि आपको वीडियो मेकिंग कंटेस्ट में प्रतिभाग करना है तो पार्टिसिपेट नाउ इस पर क्लिक कर दीजिए। यदि आपको पोस्टर डिजाइन कंटेस्ट में प्रतिभाग करना है तो इस पर कर दीजिए पार्टिसिपेट नाउ।
और स्लोगन कंटेस्ट में करना है तो पार्टिसिपेट नाउ आप इस पर कर दीजिए। तो ये बच्चों ये पूरा मिल जाएगा। डाउनलोड ऑल कंटेस्ट गाइडलाइंस, यदि आपको गाइडलाइंस चाहिए तो ये डाउनलोड बटन पर आप क्लिक करेंगे तो सारी की सारी गाइडलाइंस आपके जो दिशा निर्देश हैं सभी के सभी प्रतियोगिताओं के लिए वो खुल करके आपके सामने आ जाएंगे, तो उनको आप अच्छे से पढ़ भी सकते हैं। अब ये क्विज कंटेस्ट पर हमको जानना है कि क्विज में प्रतिभाग कैसे करना है, तो हम ये प्ले क्विज जहाँ लिखा है उस पर बच्चों क्लिक कर देते हैं। ये किया प्ले क्विज पर। थोड़ा नेट स्लो है तो टाइम ज़्यादा लेगा, आपका नेट अगर फास्ट होगा तो ये रेडी स्टेडी क्विज बिल्कुल आपको इसके लिए रेडी हैं। नीचे आते जाइए, फिर वही चीज़ दी है 25 जनवरी से 15 मार्च तक तीन लेवल होंगे। लेवल वन इजी होगा सरल, लेवल टू थोड़ा उससे कठिन, लेवल थ्री होगा वो थोड़ा कठिन होगा। इस तरीके के प्रश्न होंगे, आपको बताया था 20-20 प्रश्न पूछे जाएंगे। सारा चीज़ है, ई सर्टिफिकेट मिलेगा आपको, निर्वाचन आयोग के उसमें सम्मिलित होने का मौका मिलेगा और भी बहुत सारी। तो ये लिखा है, नीचे आ गए हम, तो ये लिखा है प्ले क्विज, तो यहाँ पर आप प्ले क्विज पर क्लिक कर दीजिए। मैंने क्लिक कर दिया, ये देखिए अब क्या लिखा है, देखिए यहाँ पर आप ध्यान से, ये लिखा है लॉग इन विथ ओटीपी या लॉग इन विथ पासवर्ड। तो पासवर्ड का भी सिस्टम है नहीं, आप तो नए हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं, तो लॉग इन विथ ओटीपी यहाँ पर करके आपको अपना मोबाइल नंबर भर देना है, जो भी आपका नंबर है मोबाइल नंबर यहाँ पर आप लिख दीजिए और उसको गेट ओटीपी पे क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही आप गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके दिए मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। तो ओटीपी आपको उसमें एंटर करना रहेगा, सेकंड चलने लगेंगे, तो उसमें एंटर कर दीजिए और फिर ओपन कर दीजिए। तो देखते हैं हम ओपन करके कि क्या आता है। तो बच्चों जैसे ही देखिए हमने ओटीपी जो हमारे मोबाइल में आया था मैंने, तो मैंने एंटर करके ओके किया, तो देखिए इस तरह से आपकी वेबसाइट खुल गई। ये देखिए रजिस्टर लिख कर आ जाएगा, ideate and create something great. तो ये सारी चीज़ें। अब ये क्या करना है, आप पूछ रहा है fill, please fill in your basic details to participate, यानी प्रतिभाग करने के लिए अपनी बेसिक जानकारियाँ आप भर दीजिए। नेम पूछ रहा है, अपना पूरा सही सही नाम लिख दीजिए जैसा आप सर्टिफिकेट में चाहते हैं, अपनी एज लिख दीजिए, जेंडर का मतलब मेल या फीमेल, स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, योर एड्रेस मतलब पूरा एड्रेस आप भर दीजिए। एपिक नंबर का मतलब होता है, एपिक मीन्स जो वोटर आईडी होती है उसको एपिक कहते हैं, तो एपिक का नंबर आप भर सकते हैं। आधार नंबर ये लेकिन ऑप्शनल है, ऑप्शनल का मतलब आप देना चाहें तो दे सकते हैं, नहीं देना चाहें तो बिल्कुल मत दीजिए, बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। पासवर्ड आपको यहाँ से बना लेना है। देखिए यहाँ यदि आप पासवर्ड बना लेंगे तो पासवर्ड फिर आपको बार बार ओटीपी से लॉगिन नहीं करना पड़ेगा, फिर आप पासवर्ड के थ्रू सीधे लॉगिन कर सकते हैं, जैसे हम लोग अपनी ईमेल लॉगिन करते हैं। तो पासवर्ड मिनिमम एट कैरेक्टर्स होना चाहिए। कोशिश करिए कि एक कैपिटल हो, एक स्मॉल हो, एक स्पेशल सिंबल हो और उसमें डिजिट्स एक से जीरो से नाइन तक कुछ संख्याएं हों। जैसे उदाहरण के लिए कैपिटल एम लिख दीजिए, स्मॉल एम, हैश टैग का या एट द रेट साइन लगा दीजिए और फिर लिख दीजिए वन टू थ्री फोर। तो ये सारी चीज़ आ गई। तो देख लीजिए आठ हो रहे हैं कि नहीं, टोटल एट कैरेक्टर्स हो जाने चाहिए। तो जब सारा चीज़ हो जाए तो यहाँ पर आप क्या कर दीजिए, सबमिट बटन पर क्लिक कर दीजिए। तो जैसे ही सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं फिर देखते हैं आगे क्या आता है।
तो बच्चों जैसा आप देख पा रहे हैं, जैसे ही आप सारी डिटेल भर के सबमिट कर देंगे तो तुरंत लिख करके आएगा congratulations you have been successfully registered. और पासवर्ड ज़रूर अपना नोट करके रख लीजिए जैसे मैंने आपसे बताया है। और नाम अगर यदि आपका बहुत लंबा है, 18 डिजिट से ज़्यादा है तो वो नहीं लेगा। तो उसको जैसे मैं, मैं चंद्रभान प्रजापति लिखा तो उसमें वो ज़्यादा है तो मैं सिर्फ अपना फर्स्ट नेम लिख दिया चंद्रभान। अब देखिए आप नीचे जाएंगे तो इस तरह से फिर वही इस तरीके से वेबसाइट खुल जाएगा, पोर्टल खुला हुआ दिखेगा, तो नीचे वैसे ही जाना है। अब आप रजिस्टर्ड हो चुके हैं और आपको क्या करना है, कंटेस्ट में प्रतिभाग करना है। तो ये कुछ कंटेस्ट है जैसा मैंने आपको ये बताया था, ये है। अब ये रजिस्ट्रेशन के बाद आपको क्लिक करना है, तो ये प्ले क्विज में मैंने क्लिक किया, ये देखिए रेडी स्टेडी क्विज फिर उसी तरह से आ गया। लेकिन अब आपका पंजीकरण होने के बाद यानी कि रजिस्ट्रेशन होने के बाद इस तरीके का आया है। तो ये देखिए प्ले क्विज यहाँ पे ये बना है, तो यहाँ पर प्ले क्विज में मैंने क्लिक कर दिया। अब देखिए मेरा चल रहा है, नेट थोड़ा स्लो होगा तो टाइम लेगा, आपका नेट फास्ट हो तो देखिए जब भी क्विज़ करने के लिए बैठिए तो कोशिश करिए कि नेटवर्क कवरेज आपका अच्छा हो, तो जहां नेटवर्क अच्छा आता हो वहां पर बैठकर ही आप अपना क्विज़ को अटेम्प्ट करिए, क्योंकि यदि आप रिफ्रेश कर देंगे या इंटरनेट कनेक्शन चला जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। देखिए जैसे मेरे में प्रॉब्लम हो गया तभी, अब देखिए सही हो गया। ये देखिए मेरा नाम लिखा है यहाँ पे, hi Chandrabhan your quiz contest progress, ये सारा बता रहा है। ये देखिए तीन लेवल, ये देखिए आ गया बच्चों लिखा हुआ है, ये तीन लेवल, ये लेवल वन स्कोर जीरो बट अभी मैंने स्टार्ट नहीं किया। लेवल टू बीस में से कितने अभी जीरो जीरो दिखा रहा है क्योंकि स्टार्ट ही नहीं किया है। तो प्ले में स्टार्ट लेवल वन, इस बटन को आपको जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका लेवल वन स्टार्ट हो जाएगा। बीस क्वेश्चन आएंगे, देखिए आप कितने जो तो दस मिनट का समय रहेगा और मिनिमम सात क्वेश्चन सही होना चाहिए। सात से कम हुए तो आप नेक्स्ट लेवल पे नहीं जाएंगे, तो सात या उससे अधिक यदि आपके सही हैं तो आप नेक्स्ट लेवल टू में जाएंगे। फिर करिए, फिर यदि सही होंगे सात से सात से ज़्यादा तो लेवल थ्री में जाएंगे। इस तरह से आपके तीनों लेवल पार कर लेंगे तो ई सर्टिफिकेट पक्का है। इसके अलावा आपको ई सी आई यानी electioncommissionofindia का जो मर्चेंडाइज या जो और मिलता है बेनिफिट, तो वो एक अलग चीज़ है। तो बच्चों इसको ज़रूर करना है, लेकिन फिर बता रहा हूँ कि ये जो क्विज़ आपसे पूछा जा रहा है इलेक्शन से रिलेटेड, जो आपका वी वी पैट है या ई वी एम है उससे रिलेटेड जो आना है, वो मैं आपको अलग से क्विज़ एक बना करके बता देता हूँ किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, क्योंकि मैंने कई बार इलेक्शंस में ड्यूटी किया है सेक्टर मजिस्ट्रेट के रूप में और जो ये मास्टर ट्रेनर होते हैं उस रूप में, तो मैं आपको वो बता दूंगा। तो पहले उनकी तैयारी कर लीजिए, फिर क्विज़ अटेम्प्ट करिए। पहले से आप करेंगे तो हो सकता है आपके ज़्यादा सही ना हो। तो सारे क्वेश्चन मैं बता दूंगा, आप खुद करके देखिएगा और बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, जो मैंने आपको बताया उसमें से कुछ क्वेश्चन आए कि नहीं। तो अभी के लिए thank you very much. Next video का वेट करिए, मैं उसमें सारे क्वेश्चंस आपको रिवीजन कराता हूँ, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Thank you very much.